लो एवरीवन कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब अच्छे होंगे स्वस्तोंगे और आज हम बनाने जा रहे हैं चोलाई के लड़ू तो यहां पर मैंने लिया है आधर किलो गुड और धाइसो ग्राम भुनी हुई चोलाई आप चाहें तो चोलाई को घर पर भी भुन सकते है और उसको थोड़ा सा फोड लिया है जिससकी गुड गल्ने में थोड़ी से असानी हो जाएं तो चलिये लड़ा बनाना श्टार्ठ करते हैं यह सबसे पहले मैंने कढ़ाई में एक छोटा गलास पानी डाल दिया है और जैसे हमारा पानी हलका सा निमाया होगा हम इसमें तो यहां पर देखिए गोड़ भी अच्छे से मेल्ट हो गया है और यहां पर चासनी भी ठीक होना शुरू हो गई है तो लड़ू बनाने के लिए हमें चासनी की ठीकनेस का पूरा धियान रखना है तो चासनी की ठीकनेस को चेक करने के लिए हमारे पास यहां पर दो तरीके ह पहला ये कि हमें एक कटोरी में थोड़ा सा पानी लेकर उसमें चासनी डालनी है अगर ये गोली बन जा रही है तो यानि कि चासनी हमारी बिल्कुल तयार हो चुकी है और दूसरा तरीका है कि इसमें दो तार की चासनी आ जानी शाहिए तो इसके लिए मैं अपने हाथ पर थोड़ी सी चासनी लूंगी और चेक करूंगी कि इसमें दो तार बने हैं या नई बने हैं और आप लोग देख सकते हैं कि इसमें दो तार आ चुके हैं तो चासनी हमारी बिल्कुल तयार हो चुकी है यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और जो मैंने यहाँ पर चुलाई ली थी इसमें बीच में थोड़ा सा गढ़्धा बना लेंगे और उसी में चासनी डालेंगे जिससे की चासनी जल्दी से ठंडी ना हो जाए क्योंकि अगर यह ठंडी हो गई तो लड़ू हमारे बनाने में परिसानी आ सकती है और इसको थोड़ा केरफुली भी करना है क्योंकि यह काफी गर्म है और यह जो काम करना है हमें थोड़ा फास्टी करना होगा क्योंकि अगर चासनी ठंडी हो गई तो लड्डू बनने में हमारे प्रसानी आ सकती है तो सबसे पहले मैंने अपने हाथों पे थोड़ा पानी लगा लिया है तो लड्डू जो हमें बनाने है थोड़ा से प्रेस करते हुई बनाने है और देखी मेरे लड्डू बनने स्टार्ट हो चुके है तो यहाँ पर मेरा पहला लड़ू बनके हो गया तयार और मैं इसी तरह करके अपने सारे लड़ू बना लूँगी तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरे लड़ू पसंद आयों तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर देना अगर नए है तो सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई